बीस दिन बाद धनिया मेरी इतनी बड़ी हो गई है कि इसे मैं दस दिन बाद ये हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाएंगी। तो इस प्रकार दोस्तों मैंने इसमें कंपोस्टिंग करी है और इसकी सीडलिंग्स मैंने लगाई है। अगर आप लोगों ने वीडियो पूरी देखी होगी तो आपको पता होगा कि कैसे सीडलिंग लगानी है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों ये धनिया के seeds हैं जिसे मैंने ओवरनाइट कुछ अलग तरीके से मैंने इसे भिगो के रखा हुआ है। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि क्या किया है मैंने, किस तरह से मैंने इसे भिगा के रखा हुआ था। तो दोस्तों इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। दोस्तों ये जो धनिया के seeds हैं, पहले इसे आपको करना क्या होता है कि दो भागों में तोड़ लेना। तो अगर नहीं भी तोड़ोगे तब भी जर्मिनेट होगा, पर अगर दो भाग में तोड़ लेते हैं तो उसकी जर्मिनेशन फास्ट हो जाती है। तो मैंने इसे तोड़ा तो है, कुछ टूट गए हैं, कुछ खड़े रह गए हैं साबुत। तो इसे मैंने जिस लिक्विड कंपोस्ट में भिगाया हुआ है, मैंने इसे नॉर्मल पानी की बजाय लिक्विड कंपोस्ट में भिगाया है, जिससे कि जब जर्मिनेशन स्टार्ट होती है तो पौधे को किसी चीज़ की कमी ना हो न्यूट्रिएंट्स की। तो मैंने इसे प्याज की जो छिलके से मैंने कंपोस्ट बनाई थी लिक्विड, उसमें नॉर्मल वाटर मिला के उसमें रात भर के लिए भिगा के छोड़ रखा है। और जब मैंने ये धनिया की seeds भिगाई थी उसी समय मैंने अपने grow bag में वाटरिंग कर दी थी, ताकि जब मैं इसे सीडलिंग्स लगाऊं तो मिट्टी में नमी बनी रहे। तो देखिए दोस्तों ये seeds को हम छान लेंगे, पानी से अलग कर लेंगे। और दोस्तों पानी से मैंने मिट्टी को इसलिए पहले भिगा रखा था कि देखिए अभी अगर मैं इस समय गीला करता तो उसमें फिर धनिया को लगाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो देखिए धनिया हमने छान लिया है और ये देख सकते हैं आप मेरे हाथ में है राख, जो वुड ऐश कह सकते हैं आप। तो इसमें हम इस धनिया की seeds को जो भिगा के हमने रात भर रखा था इसे मिलाएंगे। राख में मिलाने का जो आ, मकसद होता है दोस्तों दो होता है। एक तो इससे क्या होता है कि जो धनिया भीगने की वजह से आपस में सारे इसके चिपके होते हैं दाने, वो अलग हो जाएंगे, तो ये दूर दूर इनके दाने पड़ेंगे, पौधे बिल्कुल करीब करीब नहीं grow करेंगे। और दूसरा कि जो इसमें कुछ फंगस का अटैक होना होगा तो वो राख प्रिवेंट कर लेता है, एक तरह से राख फंगिसाइड भी है। तो इसे हमने राख में अच्छे से मिला लिया है। और अब देखते हैं कि हम इसमें जो सीडलिंग्स हम लगाएंगे वो हम ऐसे ही स्प्रिंकल नहीं कर देंगे, इसमें हम राउंड शेप में नए तरीके से grow करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो बेड हमारा तैयार हुआ है, ये मेरा जो grow bag है साइज़, इसकी साइज़ है दोस्तों चौबीस बाई नौ की, चौबीस फुट चौबीस इंच इसकी गोलाई है और नौ इंच इसकी गहराई है। तो इस प्रकार देखिए हम किसी लकड़ी की मदद से या उंगलियों की मदद से ही सर्कल में ड्रा कर लेंगे, थोड़ा सा गड्ढा बना लेंगे और पूरे grow bag में इस तरह से तीन चार सर्कल जितनी बन पाए जो साइज़ के हिसाब से उतनी आप बना लीजिए। इससे दोस्तों जो धनिया की seeds हैं ये थोड़े दूर दूर अगर grow करेंगे तो सभी सीड्स जो हैं बराबर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स ले पाएंगे और उनकी ग्रोथ अच्छी होगी। वैसे नॉर्मली क्या होता है, जब हम स्प्रिंकल करके लगा लेते हैं तो उसमें सीड्स काफ़ी पास हो जाते हैं, कहीं सीड्स होते हैं कहीं नहीं होते हैं, तो उसमें जो दो चार सीड्स एक जगह होते हैं, दो चार पौधे एक ही जगह अगर निकल आते हैं तो उनकी ग्रोथ जो है वो उतनी अच्छी नहीं हो पाती है। तो इस प्रकार देखिए मैंने दोस्तों इसमें सर्कल बना लिया है और गड्ढा कर लिया। अब इसमें हम धनिया के सीड्स को स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ी दूर दूर, कोशिश करेंगे कि एक जगह पे एक, एक से दो या उससे ज़्यादा सीड्स ना पड़े। तो इस प्रकार देखिए हम स्प्रिंकल कर लेंगे पूरी सीड्स इसमें grow बैग में। और चूँकि राख हमने मिला रखी है तो जो धनिया के सीड्स हैं ये इनमें बिखेरने में थोड़ी आसानी होती है, वरना सारे के सारे सीड्स भिगोने की वजह से एक दूसरे में चिपके हुए होते हैं तो उनको थोड़ा बुआई कर पाना मुश्किल होता है। तो इसे दोस्तों हम पूरे जो सर्कल्स हमने बनाई हुई हैं उन सब में हल्के हाथों से भुरभुराते हुए धनिया के सीड्स को सभी सर्कल्स में एक समान दूरी पे कोशिश करते हुए हम स्प्रिंकल कर देंगे, ताकि एक ही जगह पे एक, एक से दो या उससे ज़्यादा पौधे धनिया के ना उगें। तो दोस्तों इस प्रकार हमने सारे सीड्स पूरे इसमें सर्कल्स में पूरे grow बैग में फैला दिए हैं। अब इसे हम हल्के हाथों से कवर कर देंगे मिट्टी से जो सीड्स हैं, तो सारी जो भी सीड्स हमने डाल रखे हैं उसे मिट्टी से बहुत ज़्यादा गहरे में नहीं डालेंगे, उसे हल्के हल्के हाथों से कवर कर देंगे। दोस्तों एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि जो मैंने इसके लिए सीडलिंग मिक्स बनाई है, चूँकि समर सीजन चल रहा है तो मैंने पहले भी वीडियो अपलोड करी हुई है कि सीडलिंग मिक्स कैसे बना, सॉरी सॉइल मिक्स कैसे बनाएं। तो दोस्तों सॉइल मिक्स आपको जो भी बनाना है वो दो चीज़ें उसमें बहुत अच्छे से केयर करनी है कि उसमें ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा हो, पानी उसमें रुके ना, और दूसरा कि मॉइस्चर होल्ड करके रखे मिट्टी। तो मैंने इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में राइस हस्क यूज किया हुआ है। तो राइस हस्क जो होता है वो ड्रेनेज सिस्टम भी अच्छा करता है और मॉइस्चर को भी होल्ड रखता है। तो आप लोग भी जो सॉइल मिक्स बनाएं उसमें Cocopeat पहले ज़्यादा चलती थी, पर अब मैं वो Cocopeat की जगह राइस हस्क को यूज़ करता हूँ। तो आप भी उसे यूज़ कर सकते हैं, वो एज अ कंपोस्ट भी काम करता है कुछ दिन बाद गल के। तो आप उसे Cocopeat की जगह प्रेफरेंस दे सकते हैं राइस हस्क को, जो कि मैं यूज़ करता हूँ दोस्तों। तो इस प्रकार देखिए हमने सारे सर्कल्स को जो भी हमने सीड्स लगाई थी उन्हें कवर कर दिया है और हल्के हाथों से हमने मिट्टी को दबा भी दिया है कि जब हम वाटरिंग करेंगे तो वाटरिंग करने की वजह से जो सीड्स हैं वो बाहर निकल के ना आए, तो इन्हें हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर दीजिए ताकि जो सीड्स हैं वो अपनी जगह पे स्टेबल हो जाए। और ये इसके बाद सब कुछ करने के बाद दोस्तों हम इसमें वाटरिंग करेंगे और वाटरिंग जो करेंगे उसके बाद हम इसे अभी चूँकि मॉइस्चर है मिट्टी में और seeds भी हमने गीली कर रखी है तो अभी हम इसको वाटरिंग इसमें नहीं करेंगे। वाटरिंग करने के लिए आप इसमें नेक्स्ट डे हम वाटरिंग करेंगे ताकि seeds में फंगस ना हो। इससे पहले हम क्या करेंगे कि इसको किसी चीज़ की मदद से ढक देंगे। जो भी grow bag आप जिसमें भी धनिया लगा रहे हो तो उसको किसी चीज़ की मदद से ढक दें, जिससे कि डायरेक्ट सनलाइट इस पर ना पड़े और आपका मॉइस्चर जो है मिट्टी का वो उड़े नहीं। तो देखिए मेरे पास प्लास्टिक का बैग है, अगर आपके पास जूट वाली बोरी हो तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। अब दोस्तों ये दस दिन के बाद का मेरा वीडियो है जो धनिया की मैंने सीडलिंग लगाई थी। देखिए कितनी अच्छी जर्मिनेशन इसमें हो गई है। मैं चूँकि पाँच दिन बाद जो इसमें जर्मिनेशन होती है मैं उसकी वीडियो बनाना भूल गया था, तो वो आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगा। लेकिन दस दिन बाद आप देखिए इसमें धनिया के कितने सारे पत्ते आ गए हैं और कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ है। तो ये दोस्तों अपडेट है दस दिन बाद का। और ये बीस दिन बाद देखिए आप दोस्तों आ, कितनी सारी अच्छी और कितनी फास्ट ग्रोथ आपको धनिया के पौधे की मेरी दिख रही है। अब इसमें मैंने दोस्तों दस दिन बाद इसमें लिक्विड कंपोस्ट एक बार दी है और वो काउडंग कंपोस्ट से बना हुआ लिक्विड कंपोस्ट है जिसे मैंने इसमें दिया हुआ है। तो आप भी इस तरह अपने घर पे धनिया लगा सकते हैं, वो भी तीस दिनों के भीतर दोस्तों आपको धनिया हार्वेस्ट करने को मिल जाएगी। तो इस प्रकार दोस्तों आप वीडियो में बताए हुए तरीके से अगर आप धनिया लगाते हैं तो इसकी मैं गारंटी लेता हूं कि पाँच दिन में आपका धनिया जर्मिनेट हो जाएगा इस गर्मी के मौसम में भी, और तीस दिन के अंदर अंदर आप धनिया हार्वेस्ट करने लगेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।